मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan एक बार फिर से चर्चा में आ गए हैं। चर्चा में इस बात को लेकर के हो रही है क्योंकि माना जा रहा है कि Shivraj Singh Chauhan जल्द ही कोई बड़ा पद हासिल करने वाले हैं। बता दें कि हाल ही में जिस तरीके से विधानसभा चुनाव हुए, उसके बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि Shivraj Singh Chauhan ही मुख्यमंत्री पद पर बने रहेंगे, लेकिन भाजपा ने बड़ा उलटफेर करते हुए विधानसभा चुनाव के दौरान मोहन यादव को मुख्यमंत्री बना दिया। उसके बाद से लगातार मध्य प्रदेश में कई जगहों पर भारतीय जनता पार्टी का विरोध देखने को भी मिला। वहीं Shivraj Singh Chauhan के समर्थन में कई वीडियो ऐसी आई जो कहीं ना कहीं इमोशनल कर देने वाली थी। इसके बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि क्या Shivraj Singh Chauhan को अब भारतीय जनता पार्टी कोई बड़ा पद देने वाली है। अब कहीं ना कहीं ये चीजें खुलकर सामने आने लगी है। बता दें कि हाल ही में जिस तरीके से Shivraj Singh Chauhan ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि मैं अगर दिल्ली जाऊंगा तो खाली पीली थोड़ी जाऊंगा, उसके बाद से PM Modi का Shivraj Singh Chauhan को खत लिखना, ये कई बड़े संकेत हैं जो कहीं ना कहीं दर्शाते हैं कि जल्द ही Shivraj Singh Chauhan कोई बड़ा पद हासिल करने वाले हैं। बता दें कि Shivraj Singh Chauhan को लेकर के PM Modi ने खत में लिखा था कि उनकी सरकार में कृषि में काफी ज्यादा उन्नति हुई है। अब इस बात से संकेत मिलता है कि Shivraj Singh Chauhan अगर जो है एनडीए की सरकार बनती है लोकसभा चुनाव के बाद, तो Shivraj Singh Chauhan कृषि मंत्रालय उनको मिल सकता है, यानी कृषि मंत्रालय संभालते हुए नजर आ सकते हैं। बता दें कि Shivraj Singh Chauhan मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा चुनाव के दौरान यह कयास लगाए जा रहे थे कि Shivraj Singh Chauhan मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने रहेंगे, लेकिन भाजपा की जीत के बावजूद मोहन यादव को वहां से मुख्यमंत्री बनाया गया और कहीं ना कहीं Shivraj Singh Chauhan को एक बड़ा झटका लगा। इसके बाद से लगातार ये चीजें खुलकर सामने आ रही थी कि आखिर Shivraj Singh Chauhan पर फिर से भारतीय जनता पार्टी ने दांव क्यों नहीं खेला। अब कहीं ना कहीं Shivraj Singh Chauhan लोकसभा चुनाव में एक बड़ी जिम्मेदारी निभाते हुए नजर आ रहे हैं, विदिशा से चुनाव लड़ रहे हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या Shivraj Singh Chauhan जल्द ही कोई बड़ा पद हासिल करने वाले हैं, क्या कृषि मंत्रालय अब उनको मिलने वाला है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।